हेलो गाइस, स्वागत है आपका इस चैनल पे। इस वीडियो में हम छत्तीसगढ़ के सामान्य ज्ञान से संबंधित 20 महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन लेकर आए हैं, जो छत्तीसगढ़ के इतिहास से रिलेटेड है, जो आपके cgpsc acf ranger exam के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी हेल्पफुल साबित हो सकती है। सो गाइस, वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। इस चैनल पर हम आपके acf ranger के पूरे टॉपिक को कवर कराएंगे और पूरे टॉपिक के लिए वीडियो बनाएंगे। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न देखते हैं। देखिए, छत्तीसगढ़ में सहकारिता के सूत्रधार पंडित वामन राव लाखे ने किस वर्ष में रायपुर को कोऑपरेटिव सेंट्रल बैंक की स्थापना की थी? क्या बोला गया है? छत्तीसगढ़ में सहकारिता सूत्रधार पंडित वामन राव लाखे ने किस वर्ष रायपुर कोऑपरेटिव सेंट्रल बैंक की स्थापना की थी? किस वर्ष की थी? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, 1913 में। ओके, 1913 में इन्होंने रायपुर कोऑपरेटिव सेंट्रल बैंक की स्थापना की थी, जिसके वे 1913 से 1936 तक अवैतनिक सचिव थे। अवैतनिक मतलब वो अपन वे, अपने वेतन नहीं लेते थे और तत् और 1937 से 1948 तक अध्यक्ष रहे। यह भी याद रखेंगे। इन्होंने किसान कोऑपरेटिव सेंट्रल बैंक की भी स्थापना की थी, यह भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं। किस काकतीय नरेश के समय बस्तर राज्य 1780 ईस्वी में भोसलों के अधीन करद राज्य बन गया था? क्या बोला गया है? 1780 में भोसलों के अधीन करद राज्य बन गया था। उस समय काकती, काकती वंश के कौन से शासक थे, काकतीय नरेश कौन थे, यह बोला गया है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री। कौन थे? दरियादेव। दरियादेव उस समय काकतीय नरेश थे, जिस समय भोसलों के अधीन 1780 में बस्तर करद राज्य बन गया था। इसके बारे में देख लेते हैं। दरियादेव के शासनकाल में बस्तर छत्तीसगढ़ का अभिन्न अंग बना। इनके शासनकाल में 1795 ईस्वी में भोपाल पट्टनम का संघर्ष हुआ था, यह भी याद रखेंगे। ओके, इन्हीं के शासनकाल में बस्तर छत्तीसगढ़ का अभिन्न अंग बना। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं। छत्तीसगढ़ का पराक्रमी वीर कंचना धुरवा किस जमींदारी के अंतर्गत आते हैं? नाम याद रखेंगे, कंचना धुरवा किस जमींदारी के अंतर्गत आते थे? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, बिंद्रा नवागढ़ के अंतर्गत आते थे। नाम याद रखेंगे, कंचना धुरवा बिंद्रा नवागढ़ जमींदार के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं। प्रसिद्ध राजकुमारी चमेली देवी का संघर्ष किस राजवंशी नरेश से हुआ था? किस राजवंशी नरेश से हुआ था चमेली देवी का संघर्ष? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, काकती नरेश अन्नम देव। ओके, प्रसिद्ध राजकुमारी चमेली देवी का संघर्ष काकती नरेश अन्नम देव से हुआ था। इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। अन्नम देव काकती वंश के संस्थापक थे। अन्नम देव के द्वारा दंतेवाड़ा जिला में डंकनी संखनी नदी संगम पर दंतेश्वरी मंदिर का निर्माण कराया था, यह भी याद रखेंगे। अन्नम देव, इनका संघर्ष चमेली देवी से हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं।
मराठों द्वारा 1790 ईस्वी में शासन की सुविधा के लिए संपर्क क्षेत्र को अनेक परगनों में विभाजित किया गया था। ओके, परगने के प्रमुख अधिकारी को क्या कहा जाता था? यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या बोला गया है? जो अनेक परगने बनाए गए थे, विभाजित किए गए थे, उस परगने के प्रमुख अधिकारी को क्या कहा जाता था 1790 में? ओके, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री। क्या बोला जाता था? कमाविंसदार। क्या बोला जाता था? परगने के प्रमुख अधिकारी को कमाविंसदार बोला जाता था। देखिए, परगने के सर्वोच्च अधिकारी कमाविंसदार होता था। सूबेदार कौन किसे कहते थे? सूबा शासन के सर्वोच्च अधिकारी होता था, उसे सूबेदार कहते थे। यह भी याद रखेंगे। नेक्स्ट देख लेते हैं इसके बारे में थोड़ा सा। बरार पांडे यह कृषि उपज पर कर लगाता था। पोतदार यह खजांची के रूप में कार्य करता था, यह भी देख लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं। बिलासपुर के सोमवंशी शासकों को पराजित कर किस वंश ने शासन स्थापित किया था? क्या बोला गया है? बिलासपुर के जो सोमवंशी शासक थे उसे किस वंश ने पराजित कर अपना शासन स्थापित किया? इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, बाण वंश ने। कौन से वंश ने? बाण वंश ने। इसके बारे में देख लेते हैं। छत्तीसगढ़ में सोमवंशी जिसे पांडुवंश भी कहते हैं, ओके, पतन में बाणवंशियों का प्रमुख योगदान था। संभवतः दक्षिण कौशल के सोमवंशियों को बिलासपुर क्षेत्र से हटाकर बाणवंश ने शासन किया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं। रायपुर जिला राजनीतिक सम्मेलन कब आयोजित हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रायपुर जिला राजनीतिक सम्मेलन कब आयोजित हुआ था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, कब? मई 1922 में। ओके, मई 1922 में राजनीतिक सम्मेलन क्या हुआ था? आयोजित हुआ था। इसमें पंडित रविशंकर शुक्ल को गिरफ्तार कर लिया गया था। और इसके बारे में देख लेते हैं, माखनलाल चतुर्वेदी ने एक विशाल रैली को संबोधित किया था इसी समय। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं। अंग्रेजों द्वारा छत्तीसगढ़ के लिए गठित प्रथम प्रादेशिक सेना का प्रथम कमांडर कौन था? क्या बोला गया है? अंग्रेजों द्वारा छत्तीसगढ़ के लिए गठित प्रथम प्रादेशिक सेना का प्रथम कमांडर कौन था? इसका आंसर हो जाएगा option first, captain Markson. Okay, captain Markson थे प्रादेशिक सेना के प्रथम कमांडर। नेक्स्ट से नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं। निम्नलिखित में से किसका छत्तीसगढ़ के राष्ट्रीय आंदोलन में योगदान नहीं है? इस प्रकार के क्वेश्चन अधिक पूछे जाते हैं। राष्ट्रीय आंदोलन में योगदान नहीं है बोला गया है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, नीरज यंदू। नीरज यंदू का राष्ट्रीय आंदोलन में योगदान नहीं था। बाकी बचे शिवदास, गोपाल दास, देवीकांत, ये सभी राष्ट्रीय आंदोलन में भाग लिए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं। अंग्रेजी शासनकाल में रायपुर जिलाधीश के नियंत्रण में निम्नलिखित कौन सी रियासत नहीं थी? क्या बोला गया है? अंग्रेजी शासनकाल में, अंग्रेजों के शासनकाल में रायपुर के जो जिलाधीश थे उसके नियंत्रण में निम्नलिखित में से कौन से रियासत नहीं थी? इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, कवर्धा। कवर्धा रियासत जो थी वह अंग्रेजों के जिलाधीश के अंतर्गत नहीं आती थी। बाकी बचे बस्तर, खैरागढ़ और कांकेर, ये सभी जिलाधीश नियंत्रित करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं।
किस वंश को अमरज या अमार्य कुल कहा जाता था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किस वंश को अमरज या अमरार्य कुल कहा जाता था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, सरभपुरी वंश को। ओके, सरभपुरी वंश को अमरज या अमरार्य कुल भी कहा जाता था। इस वंश को क्षेत्रीय अनुश्रुतियों के अनुसार अमार्य कुल भी कहा जाता था। स्वर्ण सिक्के जारी करने वाले सरभपुरी शासक प्रसन्न मात्र थे, यह भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं, नंद मौर्य कालीन सिक्के निम्नलिखित में से कहाँ नहीं पाए गए? क्या बोला गया है? नंद मौर्य कालीन सिक्के निम्नलिखित में से कहाँ नहीं पाए गए? देखिए सिक्के कहाँ पाए गए हैं, किस स्थान से प्राप्त हुआ है, इस प्रकार के क्वेश्चन अधिक पूछे जाते हैं। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, तारापुर में। तारापुर में मौर्यकालीन सिक्के प्राप्त नहीं हुए हैं। बाकी बचे सारंगढ़, कांकेर, अकलतरा, यहाँ सभी से मौर्यकालीन सिक्के प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं, छत्तीसगढ़ में ब्रिटिश संरक्षण व्यवहारिक रूप से वर्ष 1818 ईस्वी में प्राप्त हुआ था। छत्तीसगढ़ का प्रथम प्रशासकीय अधीक्षक निम्न में से किस अंग्रेज अधिकारी को बनाया गया था? किस अंग्रेज अधिकारी को प्रथम प्रशासकीय अध्यक्ष बनाया गया था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर, कैप्टन एडमंड को। ओके, कैप्टन एडमंड को प्रथम प्रशासकीय अधीक्षक बनाया गया था। इन सभी को क्रमशः याद रखेंगे। सबसे पहले कैप्टन एडमंड, उसके बाद एगेन्यू, उसके बाद कौन थे? हंटर थे, फिर सैंडिस और उसके बाद विल्किंसन थे। इन सभी के नाम क्रमशः याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं, 48 लाख रुपए की वार्षिक आमदनी वाला छत्तीसगढ़ का पहला राजवाड़ा कौन सा था? क्या बोला गया है? अड़तालीस लाख, फोर्टी एट लाख रुपीस की वार्षिक आमदनी वाला छत्तीसगढ़ का पहला राजवाड़ा कौन सा था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, कोरिया। कोरिया राजवाड़ा 48 लाख रुपए प्राप्त वार्षिक प्राप्त करने वाली पहली क्या थी? राजवाड़ा थी। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं, मालिक मकबूजा कांड का संबंध किससे है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या बोला गया है? मालिक मकबूजा कांड का संबंध निम्न में से किससे है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, वृक्षों की नियम विरुद्ध कटाई से है। देख लेते हैं मालिक मकबूजा कांड क्या है इसके बारे में। बस्तर रियासत के दौरान सन 1943 में ही कानून बना था कि आदिवासियों की जमीन को गैर आदिवासी नहीं ले सकते, लेकिन बाद में इस कानून में संशोधन कर इसे बदल दिया गया, जिससे आदिवासियों की जमीन को गैर आदिवासी ले सकते थे, जिसके परिणाम स्वरूप बस्तर के जंगल और जमीन में बाहरी लोगों का कब्जा हो गया और अत्यधिक मात्रा में साल और सागौन की पेड़ों की कटाई होने लगी तथा जंगल नष्ट होने लगे। इसे ही मालिक मकबूजा भ्रष्टाचार कांड के रूप में जाना जाता है। ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं, छत्तीसगढ़ की प्रसिद्ध कुटुमसर गुफा की खोज किसने की थी? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, कौन से? डॉक्टर शंकर तिवारी। इन सभी का नाम याद रखेंगे, कौन कौन से प्रमुख गुफाएं हैं, जैसे कि सिंघनपुर, बोतलदा, लक्ष्मण गुफा, इन सभी गुफा के बारे में अच्छे से पढ़ लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं, 1930 में के महाकौशल राजनीतिक परिषद के अध्यक्ष निम्न में से कौन से थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 1930 के जो महाकौशल राजनीतिक परिषद हुआ था उसके अध्यक्ष किसे बनाए गए थे? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, पंडित सुंदरलाल शर्मा को। पंडित सुंदरलाल शर्मा 1930 के महाकौशल राजनीतिक परिषद के अध्यक्ष बने। और इन्होंने 1905 में समित्र मंडल की स्थापना की थी, यह भी याद रखेंगे, सन 1905 में समित्र मंडल की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं, बस्तर का प्रसिद्ध विशाल भव्य मंदिर नारायणपाल की शैली में बनाया गया है। क्या बोला गया है? नारायणपाल किस शैली में बनाया गया है, कहाँ पे स्थित है? यह बस्तर में स्थित है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, चालुक्य शैली में। ओके, बस्तर का प्रसिद्ध विशाल भव्य मंदिर नारायणपाल चालुक्य शैली में बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं, छत्तीसगढ़ की महान विभूति महारानी पद्मावती देवी किस रियासत की रानी थी? किस रियासत की रानी थी? इसका आंसर हो जाएगा खैरागढ़ रियासत। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं, रतनपुर के किस कलचुरी नरेश के प्रधानमंत्री गंगाधर ने रतनपुर के समीप एक वीरा देवी मंदिर का निर्माण करवाया था? प्रश्न को पढ़ लेंगे, क्या बोला गया है? रतनपुर के किस कलचुरी नरेश के प्रधानमंत्री जिनका नाम था गंगाधर ने रतनपुर के समीप एक वीरा देवी मंदिर का निर्माण कराया था? इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन टू, रत्नदेव तृतीय ने। ओके, रत्नदेव तृतीय के जो प्रधानमंत्री थे गंगाधर, इन्होंने रतनपुर के समीप एक वीरा देवी मंदिर का निर्माण कराया था और इन्होंने लक्ष्मणेश्वर मंदिर और खारोद के मंदिर का जीर्णोद्धार भी कराया था, यह भी याद रखेंगे। सो गाइस, इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। Thank you so much.